ओके स्वागत है दोस्तो हमारे चेकपोइंट के lecure number 2 में और शुराब करने जा रहे हैं हम lecure number 2 and इसमें हम समझेंगे चेकपोइंट के history के बारे में कि क्या operating system चेकपोइंट में use होते हैं और history क्या है and then हम समझेंगे checkpoint firewall का packet flow क्या है checkpoint firewall पे जब भी कोई packet receive होता है तो उसको वो कैसे process करता है आगे and then different type के deployment checkpoint में जो use होते हैं वो हम जानेंगे and then thriller architecture जो checkpoint का thriller architecture है उसके बारे में हम जानेंगे तो start करते हैं तो अगर हम history की बात करें तो checkpoint जो company है वो किस country की है वो है इसराइल की and ये कब establish हुई थी क्या हुई थी ये आप google में type करके search कर लिजेगा तो checkpoint इसराइल की company है initially checkpoint जो operating system यूज़ करती थी वो splat यूज़ करती थी जो कि आपका linux based operating system था बात में checkpoint ने Nokia एक company है company थी जो कि firewall बनाती थी अभी तो mobile phone वगरा बनाती है तो firewall बनाती थी Nokia तो checkpoint ने Nokia को खरीद लिया था तो उन्होंने बाद में ipso और splat को combine करके यानि ipso प्लास splat को combine करके guy operating system बनाया और जो कि आपका linux प्लास unix based operating system था and बात करें guy नाम क्यों रखा तो guy दोस्तो Egypt की language में mother को कहा जाता है तो इन्होंने नाम गया रखा तो वहराल इस slide में इतना ही अगर आपको कोई doubt हो तो आप history तो आप checkpoint की Google पे भी search कर सकते है तो आगे बढ़ते हैं अपने lecture में हमारी next slide है packet flow अगर दोस्तो packet flow की बात करें तो हर firewall का अपना अपना different packet flow होता है और ASA का अपना अलग है ASA 8.2 version अभी जो latest है 8.2 नहीं 8.2 के बात की इतने version आए है उन पे थोड़ा different आया है packet flow का वो क्या है हम जब ASA की series अपलोड करेंगे तो जानेंगे अगर हम बात करते हैं तो checkpoint का packet flow कुछ इस तरीके से है जब भी कोई packet हमारे checkpoint firewall को receive होता है तो सबसे पहले वो same database को check करता है दोस्तो same database क्या है इसके बारे में confuse होने की ज़रूद नहीं है हम अपने next lecture में पढ़ लेंगे अगर हलका हलका बताया जाए तो same database होता है एक rule create होता है smart view monitor एक tool होता है checkpoint का उसके अंदर जहाँ पर कि आपको अगर पता लगता है किसी particular IP से कोई attack हो रहा है और आपको से suddenly block करना है तो हम उसे same database में include करके rule create करते है और then checkpoint आपका check करेगा anti-spoofing को interface पर जो आप anti-spoofing configure करते है उसे check करेगा then next number पे वो आपका rule चेक करता है कि क्या firewall पे उस packet के लिए यानि उस source और उस destination और उस port के लिए कोई rule डला है या नहीं डला है अगर rule है तो next step वो destination net चेक करता है क्या इस packet के लिए इस source और इस destination के लिए कोई destination net है या नहीं है अगर है तो ठीक है नहीं है तो वो next step का आगे बढ़ेगा route look up चेक करेगा route look up में क्या करेगा वो उस packet के लिए route चेक करेगा कि क्या इस packet के इस source IP के लिए और इस destination के लिए कोई route है या नहीं है अगर है तो ठीक है नहीं है तो आगे forward करेगा अगर है तो भी आगे forward करेग़ देन वो चेक करेगा source net क्या इस packet के लिए कोई source net है अगर है तो ठेक नहीं है तो आगे forward करेगा देन चेक करेगा आपका VPN क्या जो IP आप firewall को receive हुआ है वो किसी existing VPN का member है या नहीं है तो वो चेक करेगा अगर existing VPN का member है तो उस VPN के through transfer करेगा आगे forward करेगा अगर नहीं है तो आगे inspection के लिए forward करेगा दोस्तो layer 7 inspection क्या होता है इसमें आपका URL चेक किया जाता है कि बंदा Facebook एकसेस करना चाहता है यूट्यूब या उसे allow करना है नहीं करना है आपका IPS चेक किया जाएगा कि क्या अगर कोई attachment forward हो रहा है तो क्या उसमें कोई malicious virus है या कुछ भी चीज ऐसी है and then identity awareness and all other things it will check in layer 7 and then finally वो आपके packet को route करेगा तो अगर इनमें से कोई भी criteria उसे match नहीं करता है तो उस packet को वहीं पर discard कर देगा and discard कर देगा means अगर destination net चेक करता है और उसके लिए destination net नहीं है तो भी उसे forward करेगा अगर है तो उसके according forward करेगा तो discard कर देगा मतलब कि अगर उसका rule policy अगर पहले ब्लॉक है तो वह यहां पर discard करेगा यहां पर discard करेगा और अगर route नहीं है तो यहां पर discard करेगा तो condition apply होती है अला कला तो I hope आप लोगे समझ में आ गयाओ का packet flow किस तरीके से checkpoint को वहाग करता है तो हम आगे बढ़ते हैं अपने स्लाइड में ओके सो ओके दोस्तों अगर हम deployment की बात करते हैं अपने checkpoint firewall में तो checkpoint firewall का deployment कुछ बाकी firewall से अलग रहता है यहां पर दोस्तों deployment की बात करें तो पहले नंबर पर checkpoint का deployment आता distributed deployment जिसमें की आपका gateway अलग होता है and management server अलग होता है इन दोनों के बीच की connectivity एक secure way में होती है जिसे secure internal communication का जाता है और secure internal communication कैसे वह करता है यह हम आगे जानेंगे and बहराल आप इतना जानेगे कि यह 128 AES 128 bit encryption algorithm यूज़ करके secure manner में एक connection इस्टेबलिस करता आपकी gateway और management के बीच में और next हमारा है deployment stand alone deployment दोस्तो अगर stand alone deployment की बात करें तो stand alone deployment वो deployment होता है जिसमें कि आपका management प्लस gateway server दोनों सेम बाक्स में होते हैं यानि यह आपका stand alone box है यह equal होता है आपके management प्लस gateway यानि दोनों का combination होता है एक single box के अंदर तो stand alone और distributed deployment को लेके फिर हम फर्दर आगे different deployment करते हैं अपने firewall को high availability में configure करने में let's up मैं example देता हूँ एक चोटा सा यह मेरा firewall है यह gateway only single gateway यह distributed deployment की मैं बात कर रहा हूँ management server की जगह मैंने क्या किया मैंने अपना stand alone box यहां पर डाल दिया यह security gateway plus management दोनों काम करेगा तो मैंने इनको बाद में fail over यानि high availability में डाल दिया कि यह gateway भी है यह भी gateway है and management अगर मुझे चाहिए तो only मेरे पास single management है जो की stand alone box है और ऐसी हम क्या कर सकते हैं कि एक management अलग से box ले सकते हैं distributed deployment के according और एक stand alone box लिया मैंने security plus management और मैंने इसको primary management बना दिया इसको secondary management बना दिया और मेरे gateway रहेगा तो traffic मेरा सारा यहां से पास होगा policy push वगरा primarily मैं यहां से करूँगा अगर यह down हो जाता है तो यह standalone box तो है तो मैं policy यहां से push करूँगा तो different type के deployment create कर सकता हूँ बस basic अगर हम deployment की बात करते हैं तो two type के deployment होते हैं distributed and standalone तो I hope आप लोगों के समझ में आगया होगा तो आगे बढ़ते हैं ओके दोस्तो three layer architecture यह question अगर आप किसी भी checkpoint firewall का interview देने जाते हैं तो आप पहला question यही पूछा जाता है कि three layer architecture क्या है checkpoint में तो it's not a big deal आप अगर ध्यान देंगे तो यह समझ में आ जाएगा बाकी जब हम आगे practical करेंगे तो और ज्यादे किलियर हो जाएगा तो इसको जानते हैं ओके दोस्तों तो बात करते हैं checkpoint three layer architecture की तो मैं बताना चाहूँगा यह जो checkpoint पॉलिसी एडिटर जो पहले नंबर पर हमारा PC जो हमें शो कर रहा है इसे टेक्निकल लेंग्वेज में हम चेक्पॉइंट की language में हम कहते हैं smart console मैं लिख देता हूं यह पर smart console और होता क्या है हम अपने PC से अपने management server का access लेते हैं और access किस के थ्रू लेते हैं दोस्तों हम लेते हैं smart dashboard के थ्रू अब smart dashboard क्या है यह जब हम practically पढ़ेंगे तब समझेंगे यह आप अब इतना समझ लीजे कि एक console होता है यानि like मुझे facebook access करना है तो मैं facebook.com डालता है तो मेरे सामने एक page आजाता है जिसमें हमें username और password डालना होता है username password डालने के बाद facebook पेज़ जब हमारे सामने open हो जाता है तो उसमें हम कोई भी status पोस्ट कर लेते हैं तो similarly यह जो management server से हम console लेते हैं एक tool आता है smart dashboard उसे access करते हैं अपने PC में या smart dashboard की तरह smart view monitor smart tracker smart view update smart view event तो काफी सारे tool आते हैं तो generally हम smart view dashboard पे changes करते हैं अगर मुझे rule create करना हो तो मैं smart dashboard को access करूँगा net करना हो VPN create करना हो identity awareness related तो सारा कुछ मैं mostly 90% काम अपना smart dashboard पे करता हूँ तो हमारा PC कहलाता smart console जहांपे की हम smart console को access करके rule policy net जो भी हमें requirement हम create करते हैं और जब हम create करते हैं तो हम create करते हैं अपने smart management server पे या इसको checkpoint management server का जाता है तो create करने के बाद हम policy push करते हैं तो अब management server का क्या काम है जो हमने changes यहां पे किया उन changes को यह अपने आप में store करेगा log की अगर हम बात करते हैं जो भी traffic का log आएगा वो यहां पे अपने आप में store करेगा तो management का काम है कि उन सारे चीज़ों को manage करना उनको अपने आप में store करना तो let's suppose मैंने कोई नया rule create करा मैंने policy push करी तो management server क्या करेगा उस policy package को जो यह let's suppose मैंने policy package है इस policy package को वो convert करेगा object underscore zero underscore five dot c format में आप चेक कर लिजेगा यह underscore यहां पर आता है यह नहीं आता आप चेक कर लिगा जाता कर आएगा object underscore zero dot underscore five dot c format में configure करके checkpoint push कर देता है अपने gateway पे अब gateway का क्या काम है gateway का काम है जो rule हमने यह पर create किया था उसके according to traffic जो भी इसमें आएगा in या out होता है उसको filter करेगा तो I hope आप लोगे समझ में आ गया होगा क्योंकि आप technical तो है इतने तो quickly एक बार देखते हैं मैंने rule create किया अपने PC पे PC से वो rule apply हुआ, store हुआ आपके management server पे management server ने उसको required format में convert करके apply कर दिया gateway पे किस format में object underscore zero object underscore zero underscore five dot c format में और ये आपका उसके accordingly traffic को filter करेगा जो भी changes आपने की है तो I hope आपको समझ मागा होगा और अगर हम नाम की बात करते हैं एक बार फटापट देख लेते हैं इसको कहते हैं smart console, smart view, no, no, smart management server SMS और इसको कहते हैं smart gateway SG या आप इसको technical language में enforcement module कह सकते हैं तो आगे बढ़ते हैं अपने lecture में ओके तो दोस्तों ये lecture नहीं पर समाच्ट होता है आपका और daily की तरह यहां पर मैंने question put up किया है कि जो कि आपको search करना होता है आपको कुछ extra अपनी और से effort देना होता है कि difference क्या है checkpoint और ASF firewall के बीच में आपको major difference क्या लिखता है तो आप जो भी आपको difference लिखता है major difference आप comment किजिएगा और अगर आप comment नहीं करते हैं तो आप अपने knowledge database जो आपके mind में उसमें आप डालीजेगा तो आप हमें follow कर सकते है facebook.com पर network seal के नाम से मैंने एक page create किया हुआ है यह सबी के लिए open है यानि यह मेरी propriety नहीं है यह open standard है यहाँ पर आप अपना comment कर सकते हैं कोई भी issue आप face करते हैं कहीं पर तो आप यहाँ पर post कर सकते हैं और आप हमें हमारी website पर follow कर सकते है networkseal academy.networkse तो थैंक्यू